नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से b.sc 3rd year की केमिस्ट्री classes में। सबसे पहले तो मैं आपको बोलना चाहूँगा हैप्पी न्यू ईयर। आज ये हमारी 2021 में पहली क्लास है और सुबह के लगभग साढ़े तीन बजे हुए हैं और देख लीजिए मैं आपको इतने बजे हैप्पी न्यू ईयर बोल रहा हूँ, लेकिन जब तक आप वीडियो देख रहे होगे तब तक हो सकता है दिन के बारह बज रहे हों, एक बज रहे हों, दो बज रहे हों, ठीक है। लेकिन मैं तो आपको सुबह सुबह बोल रहा हूँ, आपने चाहे मुझे बोला हो या नहीं बोला हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बात हमारे पास वही पुराने साल वाली चल रही है केमिस्ट्री की, physical chemistry की, जिसमें हम पढ़ रहे थे spectroscopy के बारे में, ठीक है। तो आज spectroscopy में जो हमारा टॉपिक है वो है कंपनी स्पेक्ट्रा पर अनावर्त का प्रभाव। क्या? कंपनी स्पेक्ट्रा पर अनावर्त का प्रभाव। अब ये अनावर्त क्या होता है, ठीक है, हमने आवर्त के बारे में तो सुना था, लेकिन ये अनावर्त क्या होता है। देखो, हमने पिछली कुछ classes में किसकी बात की थी, सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर की की थी, है ना। तो वहां पे हम बात कर रहे थे आवर्ती दोलक की, सरल आवर्त दोलक की। आवर्त का मतलब क्या था, एक क्रम होता है, है ना, एक निश्चित दूरी होती है, एक क्रम होता है, ठीक है। तो मैं, मैं आपको समझाता हूँ, अनावर्त को समझाने से पहले मैं आवर्त को समझाता हूँ। तो जरा यहाँ पे ध्यान से देखिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। देखो, अभी तक हमने पढ़ा था, ठीक है, हम जानते हैं कि, हम जानते हैं कि जो हमने पढ़ा हुआ था ना पहले, उसी की बात कर रहा हूँ। क्या जानते हैं, हम जानते हैं कि, ठीक है, द्विपरमाणुक अणु, द्विपरमाणुक अणु, द्विपरमाणुक अणु एक हार्मोनिक दोलक की भांति व्यवहार करता है। हार्मोनिक दोलक या आवर्ती दोलक भी बोलते हैं, हार्मोनिक दोलक की भांति व्यवहार करता है, व्यवहार करता है, ठीक है। द्विपरमाणुक अणु एक हार्मोनिक दोलक की भांति व्यवहार करता है, ठीक है। अब देखो, एक चीज मैं आपको कंफर्म कर देना चाहता हूं, जब हमारे पास कंपन क्वांटम संख्या का मान कम होता है, निम्न होता है, निम्न कंपन क्वांटम संख्या, ठीक है, यानी कि कंपन क्वांटम संख्या का मान क्या होता है, निम्न होता है। क्या निम्न कंपन क्वांटम संख्या में में मध्य की दूरी समान होती है, मध्य की दूरी समान होती है। देखो धीरे धीरे बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा इस टॉपिक को। हमारे पास दो क्वांटम संख्याएं हैं, कंपन क्वांटम संख्याएं हैं, उनके बीच की दूरी समान है। ये तभी हो सकता है जब हमारे पास दो आपस में समान हो। ठीक है, इसलिए जो हमारे पास ऊर्जा स्तर होते हैं ना, जो हमारे पास एनर्जी लेवल होते हैं निम्न क्वांटम संख्या में, इसलिए निम्न क्वांटम संख्या पर जो हमारे पास निम्न क्वांटम संख्या है ना, निम्न क्वांटम संख्या पर दो निकटवर्ती ऊर्जा स्तरों, ठीक है, दो निकटवर्ती ऊर्जा स्तरों के मध्य ऊर्जा अंतर भी समान होता है, ऊर्जा अंतर भी समान होता है। ठीक है, क्या बात याद रखनी है, जब हमारे पास निम्न कंपन क्वांटम संख्या होती है, यानी कि कंपन क्वांटम संख्या का मान क्या होता है, निम्न होता है, तो वहां पर जो एनर्जी लेवल होते हैं ना, मैंने एनर्जी लेवल भी बनाए थे, जो ये एनर्जी लेवल होते हैं ना, ये इस तरीके से, इनके बीच का अंतर जो होता है वो समान होता है। जैसे हमारे पास हमारे पास v बराबर जीरो था, v बराबर one two three four five, तो इनके बीच का जो अंतर है ना वो समान होता है। ठीक है, क्योंकि कंपन क्वांटम संख्याओं के बीच की दूरी जो होती है वो समान होती है, इसलिए ऊर्जा का अंतर भी क्या होता है, समान होता है। तो ये हमारे पास, इसको हम क्या बोल रहे थे, आवर्त प्रभाव बोल रहे थे। ठीक है, लेकिन अब हमको बात करनी है अनावर्त प्रभाव की। ठीक है, तो जब हमने कुछ प्रयोग करवाए, कुछ प्रैक्टिकल्स करवाए, तो हमको क्या पता लगा, हमको पता लगा कि यदि कंपन क्वांटम संख्या का मान बढ़ता है, यदि कंपन क्वांटम संख्या का मान बढ़ता है, का मान बढ़ता है, बढ़ता है, ठीक है, कंपन क्वांटम संख्या का मान बढ़ता है तो कंपन ऊर्जा स्तर, कंपन ऊर्जा स्तरों के बीच की दूरी कम होती जाती है। ठीक है, तो कंपन ऊर्जा स्तरों के बीच की दूरी कम होती जाती है। ठीक है, जिसके कारण, जिसके कारण द्विपरमाणुक अणु, जिसके कारण द्विपरमाणुक अणु आवर्त दोलक के स्थान पर, आवर्त दोलक के स्थान पर अनावर्त दोलक की भांति व्यवहार करता है, व्यवहार करता है। ठीक है, आवर्त दोलक के स्थान पर कैसा व्यवहार करता है? अनावर्त दोलक की भांति व्यवहार करता है। ठीक है, ये बात मुझे आपको बतानी है और इसको समझानी भी है। ठीक है, तो यानी कि हम क्या कह सकते हैं, यहाँ पे एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ कि उच्च आवृत्ति पर कंपन, उच्च आवृत्ति पर कंपन, कंपन आवर्त ना होकर, आवर्त ना होकर अनावृत हो जाते हैं। उच्च आवृत्ति पर कंपन आवर्त ना होकर क्या हो जाते हैं? अनावृत हो जाते हैं। ठीक है, तो ये बात आपको याद रखनी है। ठीक है, जो हमारे पास एनर्जी लेवल होता है ना, इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से, तो इनके बीच में धीरे धीरे क्या है, ऊर्जा का अंतर क्या होता है, बढ़ने लग जाता है। ठीक है, कंपन क्वांटम संख्या का मान बढ़ने पर ये ऊर्जा स्तर है, इनके बीच की दूरी क्या होती है, बढ़ने लग जाती है। और यहाँ पे जो परमाणु है ना, परमाणु मॉडल, वो आवर्त की जगह अनावर्त की तरह व्यवहार करता है।
ठीक है, तो अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, एक वैज्ञानिक हुए हमारे पास, कौन सा, पी एम मोर्स। ठीक है, पी एम मोर्स ने, तो पी एम मोर्स ने क्या किया, अनावृत दोलक, अनावृत दोलक के लिए, दोलक के लिए स्थितिज ऊर्जा को निम्न व्यंजक द्वारा समझाया, निम्न व्यंजक द्वारा समझाया। ठीक है, तो क्या किया उन्होंने, जो हमारे पास अनावृत दोलक है उसके लिए एक व्यंजक उत्पन्न किया। ये आपको कोई डिराइव नहीं करना है, आपको सीधा याद रखना है। वो क्या है हमारे पास, हमारे पास है E बराबर डी ई क्यू, E बराबर D E Q one minus exponential E X P B. ठीक है, अभी मैं आपको बता देता हूँ ये क्या क्या चीज़ें हैं, वह मैं आपको बता देता हूँ। B R E Q minus R, R E Q minus R, और इसको हम ले लेते हैं ब्रैकेट में और दो। ठीक है, ये आपको थोड़ा सा सीधा याद रखना पड़ेगा, है ना, सीधा याद रखना पड़ेगा। क्लियर है, है ना। तो ये हमारे पास एक व्यंजक उत्पन्न किया, किसने उत्पन्न किया, पीएम मोर्स नाम के वैज्ञानिक ने किया। किसने किया, पीएम मोर्स नाम के वैज्ञानिक ने किया। ठीक है, ये व्यंजक उत्पन्न किया। अब देखो यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें हैं वो हमको बात करनी है यहाँ पे। ठीक है, तो ये बोर्ड भर चुका है, तो आप पहले क्या कर सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ठीक है, ठीक है, तो स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, इसको मैं मिटा देता हूँ।
अभी मैं इसको समझा रहा हूँ, आपको सीधा याद रखना है, लेकिन फिर भी मैं इसको समझा रहा हूँ कि ये क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है। तो ज़रा यहाँ देखिएगा, मैं इसको थोड़ा सा समझा देता हूँ। ई तो आपको पता ही है, स्थिति ऊर्जा के लिए हम कह रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे और चीज़ें क्या हैं, जो डी ई क्यू है वो क्या है, डी ई क्यू क्या है, किसी विशेष अणु की वियोजन ऊर्जा, किसी विशेष अणु की वियोजन ऊर्जा, डिसोसिएशन एनर्जी, ठीक है, किसी विशेष अणु की वियोजन ऊर्जा, ठीक है, ये आपको याद रखना है, है ना। बी क्या है, बी क्या है, उस विशेष अणु का नियतांक है, उस विशेष अणु का नियतांक है, क्या, बी, स्मॉल बी, ठीक है। आर क्या है, ये वाला आर क्या है, अंतरा नाभिकीय दूरी, ठीक है, क्या है, अंतरा नाभिकीय दूरी। जैसे मान लीजिए दो अणु हैं, उनके नाभिक के बीच में कितनी दूरी है, तो वो हमारे पास क्या हो गई, आर, ठीक है। आर ई क्यू क्या है, आर ई क्यू क्या है, साम्यावस्था पर अंतरानाभिकीय दूरी, साम्यावस्था पर अंतरानाभिकीय दूरी, अंतरानाभिकीय दूरी, ठीक है। तो ये सारी चीजें हो गई, कुछ बचा है क्या, ठीक है, तो ये हमारे पास कुछ नहीं बचा, ठीक है। तो ये समीकरण हो गई। अब देखो हमारे पास, ठीक है, ये मैंने लिख दिया, ठीक है, तो ये सारी चीजें हो गई। ये हमारे पास क्या है, ठीक है। अब हमको क्या करना है, जैसे हमने कंपन ऊर्जा स्तर का मान किसमें निकाला था, आवर्ती दोलक में निकाला था, किसमें निकाला था, आवर्ती दोलक में निकाला था। अब हमको अनावर्ती दोलक में निकालना है, ठीक है। तो हमें यहाँ पे लिख सकता हूँ मोर्स फलन को, ये हमारे पास निकल के आया था ना मोर्स फलन, ठीक है। तो मोर्स फलन को श्रोडिंगर तरंग समीकरण में प्रतिस्थापित मोर्स फलन को श्रोडिंगर तरंग समीकरण में प्रतिस्थापित कर अनावृत दोलक के लिए ऊर्जा स्तर का मान, ऊर्जा स्तर का मान निम्न प्रकार निम्न प्रकार दे सकते हैं, निम्न प्रकार दे सकते हैं। ठीक है, तो हमने वहाँ पर क्या किया था, वहाँ पर हमने क्या किया था, जरा याद कीजिए, अपने दिमाग को थोड़ा सा पलटाइए, चेंज कीजिए। तो वहाँ पे हमने कुछ, अगर आपको ध्यान हो तो हमने किस तरीके से लिखा था, हमने लिखा था ई वी, अगर आपको याद हो तो हमने ऐसे लिखा था, और we plus half, ठीक है, एच न्यू, ऐसे लिखा था वहाँ पे। ठीक है, अब यहाँ पे सिंपल सा काम करना है हमको, यहाँ पे एक बार फिर से ये टर्म लिखनी है, तो हमको यहाँ पे लिखना है v plus half square H. अभी मैं आपको बताता हूँ ये हम क्यों लिख रहे हैं, न्यू ई ए। ठीक है, देखो यहाँ पे अगर हमको अनावर्ती दोलक के लिए ऊर्जा स्तर का मान निकालना है तो हमें इसको एक बार और लिखना पड़ेगा, ये हमारे पास फॉर्मूला है अनावर्ती दोलक के लिए। ठीक है, अब आप कहेंगे कि मैंने यहाँ पे ऐसा क्यों किया। ठीक है, यहाँ पे हमारे पास जो न्यू ई है वो हमारे पास क्या है, वो हमारे पास साम्यावस्था में आवृत्ति है, साम्य आवृत्ति है। कौन सी आवृत्ति है, साम्य आवृत्ति है। एच आपको पता ही है, प्लांक स्थिरांक है। ठीक है, यहाँ पे ये इस तरीके से है, इसको हम लिख रहे हैं वाइब्रेशन, यानी कि कंपन क्वांटम संख्या लिख रहे हैं, लिख सकते हैं हम, कोई दिक्कत नहीं है, कंपन क्वांटम संख्या लिख रहे हैं। ठीक है, और ए क्या है हमारे पास, ए नई चीज आपको दिख रही होगी, ये है अनावृत स्थिरांक। ठीक है, तो ये आप चीजें देख सकते हो, ये ऊर्जा निकाल रहे हैं हम, तो ये हमने श्रोडिंगर समीकरण में रख दिया मान, तो ये हमने आवर्ती दोलक में भी निकाला था। आप पीछे पेज पलट के देखिए, हमने सरल आवर्ती दोलक जब निकाला था तो हमने ये टर्म यूज में ली थी। अब अगर हमको अनावर्ती दोलक के लिए निकालना है तो इस वाले में से, आवर्ती वाले में से ये माइनस करना पड़ेगा, तब हमारे पास अनावर्ती दोलक का मान निकल के आएगा।
ठीक है, तो यहाँ पे जो प्रथम पद है ना, ये वाला जो पद है ना, वो तो किसके लिए है, आवर्ती दोलक के लिए है। किसके लिए है, आवर्ती दोलक के लिए है। और ये दूसरा वाला जो पद है ना, वो है अनावर्ती दोलक के लिए है या अनावर्त दोलक के लिए है। आवर्ती दोलक और अनावर्ती दोलक, ठीक है, तो इन दोनों के लिए है। इसको मैं मिटा देता हूं, फिर हम आगे की बात करते हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास ये हो गया। अब हम आगे की बात करते हैं स्पेक्ट्रोस्कोपिक रूप में, स्पेक्ट्रोस्कोपिक रूप में। ठीक है, अब देखो स्पेक्ट्रोस्कोपिक रूप में मैंने इसको इस तरीके से लिखा था, अगर आपको याद हो तो E V upon H C ऐसे लिखा था। ठीक है, तो यहाँ पे लिख देते हैं। ठीक है, तो ई वी की वैल्यू रख देते हैं यहाँ पे हाफ। ठीक है, और यहाँ पे बाकी की वैल्यू भी रख देते हैं हम। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास जब हम एच सी का भाग देंगे, दोनों वैल्यू में एच सी का भाग देंगे, तो हमारे पास क्या है, एच तो कट जाएगा। ठीक है, तो क्या बचेगा, न्यू ई अपॉन सी। ठीक है, न्यू ई अपॉन सी बचेगा। ऐसे ही दूसरी वाली टर्म में भी हमारे पास we plus half और न्यू ई अपॉन सी और साथ में ए, अनावृत्ति दोलक। ठीक है, इसको अब देखो जो हमारे पास वी ई है, वी ई अपॉन सी है, ठीक है, वी ई अपॉन सी है, या इसको हम बोलते हैं, ये जो न्यू ई अपॉन सी है इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम न्यू बार भी लिख सकते हैं। ठीक है, न्यू बार भी लिख सकते हैं। और न्यू बार को हम क्या लिख सकते हैं, ओमेगा बार। ये हमने ऐसे लिखा था, हमने लिखा था, हमने पहले भी, आपको अगर पता हो तो। ठीक है, तो पीछे के पेज पलट के देखिएगा, ये हमने पहले भी लिखा था, है ना, क्लियर है। अब इसको सॉल्व करते हैं तो v plus half, ठीक है, तो इसको हम लिख रहे हैं omega bar minus v plus half omega bar. ठीक है, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, ए, और ये सारी वैल्यू किसमें, सेंटीमीटर इनवर्स में। ठीक है, तो ये हमारे पास आ गया।
तो यहाँ पे हमारे पास ये हमारे पास समीकरण आ गई और यहाँ पे हमको पता लग रहा है कि कंपन क्वांटम संख्या का मान बढ़ने से अनावृत दोलक की आवृत्ति बढ़ती है। ठीक है, तो हमको सिर्फ ये ही निकालना था, हमको ज़्यादा कुछ नहीं निकालना था, यही समीकरण निकालनी थी। तो ये हमारे पास क्या हो गया, अनावर्त दोलक का प्रभाव हो गया। ठीक है, क्लियर है। तो आज के लिए बस इतना ही, बाकी का हम देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद, नमस्कार, बाय बाय।